जैसा कि नाम से स्पष्ट है, आज की रेसिपी हम लेकर आए हैं Uttarakhand के एक छोटे से गांव Bhauwala से, जहां के क्षेत्रीय निवासी Shri Bhuvan Vikram Dabral जी ने न केवल हमारे लिए यह स्वादिष्ट व्यंजन बनाया, अपितु हमें इसकी रेसिपी भी बताई, जिसके लिए हम अपने समस्त यूट्यूब परिवार की ओर से उनको धन्यवाद करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं uttarakhandi chicken curry का एक और संस्करण। और हाँ मित्रों, इस चैनल को subscribe करना ना भूलें और घंटी के चिन्ह को स्पर्श करें ताकि नई प्रस्तुतियों के प्रसारण की जानकारी आप तक अविलंब पहुंचती रहे। यहाँ हमने आधा किलोग्राम मुर्ग लिया है, जिसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कटवा लिया है। यहाँ हमने एक बड़े आकार की प्याज, दो छोटे आकार के टमाटर, सात से आठ हरी मिर्चें ली हैं, पर हरी मिर्चें आप अपने स्वादानुसार लें। यह थोड़े से अदरक को हमने टुकड़ों में काट लिया है और मुट्ठी भर लहसुन की कलियां ली हैं। अब एक चॉपर में हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्च स्थानांतरित करते हैं और इन्हें बारीक काट लेते हैं। यदि चॉपर ना हो तो आप चाकू से भी इनको बारीक काट सकते हैं। चॉपर में प्याज डालकर काट लेते हैं और इसी प्रकार टमाटरों को भी बारीक काट लेते हैं। टमाटर चाहें तो आप पीस कर भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हमने प्लेट में रखी सामग्री को चॉपर में बारीक काट लिया है। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में एक चम्मच काली मिर्च लेते हैं, आधा चम्मच लौंग डालते हैं, चार हरी इलायची, एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी, दो बड़ी इलायची, आधा फूल जावित्री, डेढ़ चम्मच जीरा, और दो चम्मच साबुत धनिया सम्मिलित करते हैं। इन्हें बारीक पीस लेते हैं। आप चाहें तो पीसने हेतु खलमुसर का प्रयोग भी कर सकते हैं। मसाले की मात्रा हमने सिर्फ अनुपात के लिए ली है। पिसे हुए मसाले से हम केवल दो चम्मच ही इस रेसिपी में प्रयोग करेंगे। मात्रा अधिक लेने का कारण यह है कि कम मात्रा मिक्सर ग्राइंडर में अच्छी तरह नहीं पिसता। अब एक कटोरी में थोड़ा गर्म पानी लेते हैं। इसमें आधा चम्मच हींग डालकर घोल लेते हैं। इसे एक तरफ रख देते हैं, इसे हम बाद में प्रयोग करेंगे। अब एक लोहे की कढ़ाई में 60 से 70 मिलीलीटर सरसों का तेल धुआं उठने तक गर्म कर लेते हैं। गर्म तेल में दो से तीन तेजपत्ता और आधा चम्मच जीरा डालकर कुछ क्षण भून लेते हैं ताकि इनका सार तेल में समाहित हो जाए। तदुपरांत प्याज सम्मिलित करते हैं। बारीक काटे गए अदरक, लहसुन और हरी मिर्च सम्मिलित करते हैं। आंच मध्यम करके इन्हें तब तक भूनते हैं जब तक कि इनका रंग सुनहरा ना दिखने लगे। सामग्री भुन चुकी है। अब इसमें चिकन के टुकड़े सम्मिलित करते हैं और इसे अन्य सामग्री में मिला देते हैं। तत्पश्चात इसमें स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी और दो चम्मच पीसा गया मसाला सम्मिलित करते हैं। सबको अच्छे से मिला देते हैं और आंच तीव्र कर देते हैं। हमें इस सामग्री को पाँच से सात मिनट तीव्र आंच पर भूनना है, पर निरंतर करछी चलाते रहना है ताकि मसाला तली पर चिपक कर जले नहीं।
यही इस रेसिपी का मुख्य चरण है। हमें बहुत ही ध्यान से इसे अच्छी तरह भूनना है। तत्पश्चात इसमें कटा हुआ टमाटर सम्मिलित करते हैं और इसे सामग्री में मिला देते हैं। अब आंच मध्यम कर देते हैं और थोड़े-थोड़े अंतराल में करछी चलाते रहते हैं ताकि टमाटर गलकर मसाले में मिल जाए। मसाला भुनने के दौरान ही इसमें हींग वाला घोल मिला देते हैं। अब आंच तीव्र करके इसे चार से छः मिनट और भूनते हैं। अब भुने हुए चिकन में दो कप के लगभग गर्म पानी सम्मिलित करते हैं और इसे चिकन में मिलाकर आंच तीव्र कर देते हैं जब तक कि तरल में उबाल ना आ जाए।
तत्पश्चात इसे ढककर 8 से 10 मिनट धीमी आंच पर पकाते हैं, क्योंकि इतने समय तक भूनने से चिकन काफ़ी हद तक पहले ही पक चुका है। पके हुए चिकन में थोड़ी बारीक कटी हुई धनिया की पत्तियां सम्मिलित करते हैं। आपसे आग्रह है कि एक बार uttarakhandi chicken curry इस विधि से बनाकर अपना अनुभव हमसे साझा करें। चलिए चावलों के साथ इसे चख कर देखते हैं।
मेरी चुनरी छुला ले रे, ओ मेरी चुनरी छुला ले रे, ओ मेरी कुर्ती गुलाबी रे, मेरी शहरों में अलग पछाणे, मैं छू पहाड़ी रे, मेरी शहरों में अलग पछाणे, मैं छू पहाड़ी रे। गल गल बंदा छजे नख में नथुली, गल
वाह, मज़ा आ गया। काश इस दृश्य के साथ ही साथ इसका स्वाद भी मैं आपसे साझा कर पाता।
ले रे, मेरी शहरों में अलग पछाणे, मैं छू पहाड़ी रे।
यदि आपको यह प्रस्तुति पसंद आई हो तो कृपया इसे अपनों के समक्ष साझा करें। धन्यवाद।